राधे कृष्णा, आप सभी को Unnati Krishna Boutique में मैं आपका स्वागत करती हूँ। ये देखिए, ये ड्रेस बनाई है हमने सात और आठ नंबर के लड्डू गोपाल के लिए। नेट में से ये ड्रेस बनाई है। तो चलिए हम पहना के दिखाते हैं। मेरे पास जितने भी लड्डू गोपाल हैं सबके लिए मैंने इसी कपड़े में से एक जैसी ड्रेस बनाई है। तो हमारे लड्डू गोपाल यही ड्रेस पहन के होली खेलेंगे। मेरे पास जीरो नंबर के लड्डू गोपाल हैं, एक, दो, तीन और पाँच और सात नंबर के लड्डू गोपाल हैं। तो सारे लड्डू गोपाल मेरे यही ड्रेस पहनेंगे। पाँच नंबर के लड्डू गोपाल वो थोड़ी सी अलग ड्रेस पहनेंगे। कल मैं ड्रेस बनाने की वीडियो नहीं डालूंगी। मेरे पास जितने भी कान्हा जी हैं सब आपस में होली खेलेंगे, तो कल मैं होली खेलने वाली वीडियो चैनल पर डालूंगी। मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें। आशा करती हूँ वीडियो को एक बार आप पूरा ज़रूर देखें। मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि सबसे पहले मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल पाए। राधे कृष्णा। तो चलिए हम बना लेते हैं ये ड्रेस। ये मेरा नेट का कपड़ा है। इस कपड़े को हमने फोल्ड करके रखा है। ये देखिए, इसकी चौड़ाई सात इंची है, लंबाई इसकी साढ़े तेईस इंची है। ये देखिए, अब हम कपड़े को सिंगल कर लेंगे। अब हम इसे फोल्ड करेंगे इस तरीके से और इधर किनारी पे सिलाई लगा देंगे और इस वाली किनारी पे भी हम सिलाई लगा देंगे। ये देखिए, मैंने दोनों साइड में सिलाई लगा दी है। अब हम इसको सीधा करेंगे। ये देखिए, सीधा करके इस तरीके से हम बराबर करके रख लेंगे और इस पे एक सीधी सिलाई लगा लेंगे। पूरी पट्टी पे हमें एक सीधी सिलाई लगानी है। ये देखिए, ये देखिए मैंने पूरी पट्टी पे एक सिलाई लगा ली है सीधी। देखिए, पूरी पट्टी पर लग चुकी है सिलाई। अब हम इसमें प्लेट डालेंगे। ये देखिए, इस तरीके से प्लेट पे चढ़ा के प्लेट डालेंगे।
ये देखिए, पूरी पट्टी की हमें एक बराबर प्लेट डालनी है और इसमें हम सिलाई कर लेंगे। ये देखिए, तो चलिए इस पूरी पट्टी में मैं प्लेट डाल लेती हूँ। ये देखिए, मैंने प्लेट डालनी है। अब हम इसकी कमर नापेंगे, कितनी कमर बैठी है हमारे ड्रेस की। ये पौने छः इंची इसकी कमर बैठी है। ये देखिए, मैंने एक नेट की पट्टी ली है। ये देखिए, इस पट्टी की चौड़ाई हमने डेढ़ इंची रखी है और इसकी लंबाई हमने साढ़े सैंतालीस इंची रखी है। ये देखिए, ये भी मैंने नेट की पट्टी ली है एक, इसकी चौड़ाई सवा इंची है और लंबाई हम चौदह इंची रखेंगे और इसको काट के सीधा कर लेंगे। ये देखिए, ये हमारी पट्टी साढ़े सैंतालीस इंची वाली है। इसकी हम प्लेट बनाएंगे चोली बनाने के लिए, फ्रिल वाली चोली बनाएंगे, एक सीधी पट्टी बनाएंगे सिर्फ। तो चलिए इस पे पूरी पे हम फ्रिल बना लेते हैं और बीच में सिलाई कर देंगे। ये देखिए, मैंने फ्रिल बना ली है, बीच में सिलाई कर दी है इसकी। इसकी लंबाई ग्यारह इंची है और चौड़ाई इसकी लगभग डेढ़ इंची है। अब देखिए, हम इस तरीके से इसको फोल्ड करेंगे और इस पे किनारी पे हम सिलाई लगा देंगे और पूरी फ्रिल को हम फोल्ड कर लेंगे। इस पे एक सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए, मैंने फ्रिल को फोल्ड कर लिया है और एक सिलाई लगा ली है और कट करके एक बराबर कर लिया है। ये देखिए, मैंने कमर पट्टी ली है एक, इसकी लंबाई चौदह इंची है और डेढ़ इंची इसकी चौड़ाई है। ये देखिए, पट्टी के बीच में हम इस घेर को रखेंगे और सिलाई कर देंगे। ये देखिए, मैंने एक सिलाई कर ली है। अब हम इस पट्टी को अंदर की साइड में फोल्ड करेंगे और एक पूरी पट्टी पे हम सिलाई कर लेंगे। साथ में हमारी बांधने के लिए भी डोरी बन जाएगी। ये देखिए, इस तरीके से फोल्ड करेंगे हम और सीधी सिलाई कर देंगे। ये देखिए, मेरे लड्डू गोपाल की ड्रेस बन के तैयार है। आपको ड्रेस पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। आशा करती हूँ वीडियो को एक बार आप पूरा ज़रूर देखें। राधे कृष्णा।